Hello my dear students, welcome to my channel mystudynotes. मैं मीरा चावड़ा आज इस वीडियो में आपके साथ मैं grade 7 mensuration टॉपिक का एक क्वेश्चन है वो डिस्कस कर रही हूँ। तो यहाँ पे ये टॉपिक जो है उसमें मेन चीज़ है कन्वर्जन करना यूनिट्स का। तो जब भी हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो दोनों यूनिट्स जो है हमारी वो सेम, अम, उसकी होनी चाहिए, सेम वैल्यू की होनी चाहिए। लाइक ये मीटर्स में है तो ये भी मीटर्स में होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन। तो यहाँ पे सारी यूनिट्स आप देखोगे सेम ही है, पर यहाँ पे हमको इन सबको आंसर लाना है स्क्वायर मीटर्स में या फिर मीटर स्क्वायर में। तो क्वेश्चन रीड करते हैं पहले, find the area in square metres of a rectangle. तो रेक्टेंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला है length into breadth, L into B जो है इस फॉर्मूला से हम रेक्टेंगल की एरिया निकालते हैं। तो रेक्टेंगल कैसा होता है, इस तरह से होता है। तो ये हुई उसकी लेंथ और ये हुई उसकी ब्रेड्थ, ये जो साइड है वो। तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एरिया निकलेगा हमारा। और हमें जो एरिया निकालना है उसका unit क्या होना चाहिए, मीटर स्क्वायर, या उसको हम स्क्वायर मीटर भी बोलते हैं। तो कंफ्यूज करने के लिए ये लोग इस तरीके से unit को लिखते हैं स्क्वायर मीटर्स, पर एक्चुअली उसका मतलब होता है मीटर स्क्वायर। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो यूनिट्स है उसको हमें मीटर्स में लाना होगा पहले और फिर निकालनी होगी हमें एरिया। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, length is equal to 4.5 metres and breadth is equal to 1.6 metres. तो इसमें तो ऑलरेडी हमारा वैल्यू मीटर में है, तो हम डायरेक्टली इस वैल्यू को L into B करके एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकाल लेंगे। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकेंड क्वेश्चन में सेंटीमीटर्स में दी है, तो इन दोनों ही वैल्यूज़ को हमें मीटर्स में कन्वर्ट करना होगा। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, three D M into six C M और two D M into nine C M. तो ये डी एम क्या होता है, डेसीमीटर और सेंटीमीटर, इन दोनों को ही हमें कन्वर्ट करना होगा मीटर्स में। तो कैसे करेंगे वो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से समझाऊंगी। तो ये वीडियो बेसिक वीडियो है unit कन्वर्जन कैसे करना है वो सीखने के लिए। तो आप ये वीडियो ध्यान से देखिए ताकि आपको कभी भी कोई भी मिस्टेक ना हो कन्वर्जन्स करने में। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो था, जैसे मैंने आपको समझाया, डायरेक्टली हमको मीटर्स में वैल्यू दी हुई है तो डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई करेंगे एल इंटू बी, तो 4.5 इंटू 1.6। तो अब पॉइंट का मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं वो मैं आपको यहाँ पे समझा देती हूँ। तो 4.5 इंटू 1.6, तो फाइव सिक्स फाइव ज़ा होता है थर्टी, Twenty four, six four ज़ा twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven. फिर यहाँ पे क्रॉस करेंगे, वन फाइव ज़ा फाइव और वन फोर ज़ा four, zero seven, two seven plus five twelve, four five six और सेवन, सेवन ट्वेंटी आया आंसर। अब हमें क्या देखना है, देखो हमारे पास फर्स्ट जो नंबर है वो फोर पॉइंट फाइव है, मतलब फाइव जो यहाँ पे है वंस की प्लेस में फाइव, एक डिजिट के नंबर के बाद पॉइंट है। दूसरा नंबर है हमारे पास सिक्स, वन पॉइंट सिक्स, दूसरे नंबर में भी सिक्स के बाद वंस डिजिट सिक्स के बाद पॉइंट आता है। तो इस तरीके से हमें दोनों पॉइंट, दोनों नंबर्स के digit, number of digit places को ऐड कर देना है, ये फर्स्ट और ये सेकंड। तो दो डिजिट के बाद हमें पॉइंट लगाना है हमारे आंसर में। तो यहाँ पे आंसर आएगा हमारा सेवन पॉइंट टू ज़ीरो, ठीक है। तो पॉइंट जब भी लगाना होता है पहले आप नॉर्मल मल्टीप्लाई कर लो, फिर आपके जो भी नंबर है उसमें कितने डिजिट के बाद पॉइंट है वो आपको ऐड करना रहेगा। तो यहाँ पे एक डिजिट के बाद पॉइंट है फर्स्ट नंबर में, सेकंड में भी एक डिजिट के बाद पॉइंट है, तो वन प्लस वन हुआ टू, मतलब आंसर में हमें टू डिजिट के बाद पॉइंट्स डालना होता है। आई होप पॉइंट कैसे लगाना है वो क्लियर हो गया आपको। न चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको समझाया जो यूनिट्स है वो सेम है, सेंटीमीटर्स है, पर हमें आंसर चाहिए मीटर स्क्वायर में। तो दोनों को ही हम पहले मीटर्स में कन्वर्ट करेंगे फिर आंसर निकालेंगे। तो कैसे मीटर्स में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे देखिए अच्छे से। तो one metre is equal to hundred centimetre, ये जो आ, आपको है वो लर्न करना होगा, जो रिलेशंस होते हैं वो सारे। तो one metre is equal to hundred centimetre, तो हमें मीटर में कन्वर्ट करना है इसलिए यहाँ पे एक्स लिखा, और हमें वैल्यू कितनी दी है, सेवन ट्वेंटी सेंटीमीटर्स में ऑलरेडी दी है, तो सेवन ट्वेंटी सेंटीमीटर्स यहाँ पे लिख दिया। फिर हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, एक्स इंटू हंड्रेड और सेवन ट्वेंटी इंटू वन, इस तरीके से करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में ये x into hundred is equal to seven twenty है, तो x के साथ हंड्रेड मल्टीप्लाई फॉर्म में है, उसको हम लेके जाएंगे राइट हैंड साइड, तो वो डिवाइड फॉर्म में आ जाएगा। तो x equal to seven twenty by hundred, तो ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल होगा। अब यहाँ पे देखो सेवेंटी टू बाई टेन हुआ, तो नीचे टेन एक डिजिट है, उसका अगर हम एक ज़ीरो कट करेंगे तो डेसिमल पॉइंट जो टू के बाहर है, अभी टू के राइट हैंड साइड में है, वो अंदर आ जाएगा टू के लेफ्ट हैंड साइड में, मतलब वन डिजिट शिफ्ट होगा अंदर डेसिमल पॉइंट, क्योंकि नीचे डिवाइड बाय टेन है। तो टेन को अगर हम डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो आंसर आएगा हमारा सेवन पॉइंट टू मीटर, जो कि लेंथ हमको दी है। नेक्स्ट हमको दिया है ब्रेथ, ब्रेथ हमको 25 सेंटीमीटर दी है। सेम मेथड अप्लाई करेंगे, one metre is equal to hundred centimetre, मीटर में हमको वैल्यू निकालना है तो x 25 सेंटीमीटर हमें दिया है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x into hundred is equal to twenty five into one. तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड आता है आंसर। यहाँ पे क्योंकि सेवन ट्वेंटी था तो एक ज़ीरो कट हो गया तो टेन आया, यहाँ पे हंड्रेड है तो मतलब टू डिजिट हमारा डेसिमल जो है लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट होगा। तो एक ज़ीरो कट मतलब फाइव के जो राइट हैंड साइड में डेसिमल है वो वन डिजिट शिफ्ट होगा लेफ्ट हैंड साइड। दूसरा ज़ीरो कट करेंगे तो ये दूसरा शिफ्ट होगा तो कितना आंसर आएगा zero point two five metre breadth आई हमारी। अब इनको हम लेंथ और ब्रेथ हमको मिल गई, अब उनको हम सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे। ये जो मीटर कन्वर्टेड वाली आई है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा हमारा 1.8। तो आप इनको मल्टीप्लाई करिएगा और फिर आप कितने डिजिट के बाद पॉइंट रखेंगे तो यहाँ पे वन, टू और थ्री, तो जो भी आपका मल्टीप्लाई का आंसर आएगा उसमें आप थ्री डिजिट्स के बाद पॉइंट रखोगे तो आपका आंसर आएगा 1.8 समथिंग आएगा, पर यहाँ पे 1.8 लिखा है मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो अभी हम मैं थर्ड क्वेश्चन दिखाती हूँ जिसमें डीएम और सीएम दोनों को ही हमें कन्वर्ट करना होगा। तो यहाँ पे देखिए L three me three D M six centimetre दिया है तो one D M is equal to ten centimetre, ये रिलेशन होता है सेंटीमीटर्स। पहले हम डी एम को सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे ये होता है वैल्यू, तो three D M is equal to six centimetres, तो one D M is equal to ten centimetre, तो थ्री डी एम है उसको हमें सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, तो एक्स लिखा हमने, तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया three into ten is equal to one into x, तो एक्स हमारा क्या आया थ्री इंटू टेन। अब हमें यहाँ पे भी ये जो डी एम है उसको सी एम में कन्वर्ट किया तो क्या आएगा two into ten centimetre, same apply होगा। अब हमारी लेंथ क्या हो जाएगी थ्री इंटू यहाँ पे ये जो three D M six C M ऐसे दिया है, थ्री डेसीमीटर सिक्स सेंटीमीटर, तो डी एम को हमने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया तो क्या हो गया थ्री इंटू टेन प्लस ये सिक्स सेंटीमीटर करना है। इसी तरीके से टू इंटू टेन प्लस ये नाइन सेंटीमीटर्स करना है, तो थर्टी सिक्स हमारा सेंटीमीटर आया यहाँ पे ten into three plus six. तो यहाँ पे हम बोडमास रूल अप्लाई करेंगे, डिवाइड मल्टीप्लाई प्लस माइनस, तो पहले मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टेन ज़ा थर्टी, फिर प्लस फिर माइनस, तो उसके बाद हम प्लस करेंगे। सेम वे हम यहाँ पे करेंगे तो आंसर आएगा हमारा ट्वेंटी नाइन सेंटीमीटर।
अब ये हमारी जो वैल्यू आई सेंटीमीटर में, उसको अब हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो one metre is equal to hundred centimetre, हमको सेंटीमीटर में आंसर दिया है तो सेंटीमीटर में आंसर लिखा, मीटर में हमको नहीं मालूम, निकालना है तो एक्स डाला यहाँ पे, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो क्या आया, x into hundred is equal to thirty six into one, तो x equal to thirty six by hundred. तो बाई हंड्रेड है, इसका मतलब दो डेसिमल पॉइंट ये लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट होगा, जो हमारा डेसिमल बाहर होता है वो दो point left hand side shift होगा डिजिट्स के। तो zero point three six metre हमारी लेंथ आई। सेम वे यहाँ पे हमको 29 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है, तो सेम फार्मूला अप्लाई करेंगे, सेम मेथड भी अप्लाई करेंगे, तो आंसर आएगा हमारा 0.29 मीटर्स। अब हमारा दोनों वैल्यूज़ है वो मीटर्स में हमको मिल गया है। अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे एल इंटू बी, तो हमारा ये आंसर आएगा। और जो भी हमारा आंसर आया है उसमें हमने फोर डिजिट के बाद पॉइंट लगाया है, क्योंकि हमारा क्वेश्चन जो है उसमें 0.36 और पॉइंट के बाद one two three four, total four digit है पॉइंट के राइट हैंड साइड में, तो हम आंसर में भी टोटल फोर डिजिट के बाद हम पॉइंट लगाएंगे। तो इस तरीके से हमका हमारा आंसर आया zero point one zero four four metre square. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये कन्वर्जन कैसे करना है, डेसिमल पॉइंट कैसे लगाना है मल्टीप्लिकेशन में और डिवीजन फॉर्म में। तो अगर आपको मेरा वीडियो जो है यूज़फुल लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को। Thank you and thanks for watching.